हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से KAMAL ACADEMIC COACH में। आइए आज फिर से कुछ नया सीखते हैं।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं इंग्लिश का new chapter, chapter number 13, the gift of Magi. अब यहाँ पे मजाई एक नया वर्ड है, तो यहाँ पे मजाई का क्या मतलब है, जो इस, जो लोग होते थे वो लोग ईसा मसीह के लिए जो गिफ्ट लाते थे वो काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएबल होते थे, प्रीशियस होते थे, उनमें उनके लिए श्रद्धा होती थी, तो इसलिए यहाँ पे उसको मजाई कहा गया है। तो हम स्टोरी में कपल के बारे में पढ़ेंगे जो एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं और वो उस गिफ्ट को वहाँ यहाँ पे मजाई कहा गया है। चलो स्टार्ट करते हैं हम आज की स्टोरी। तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि एक लड़की है डेला, वो अपने कुछ पैसों को काउंट कर रही थी। उसके पास total one dollar and eighty seven cents थे जो कि उसने काफ़ी मेहनत से बचाए थे ताकि वो अपने हस्बैंड को एक गिफ्ट दे सके क्रिसमस के ऊपर। और जो उसका हस्बैंड है जिम, वो एक हफ्ते में सिर्फ ट्वेंटी डॉलर्स ही कमा पाता था, जिसमें से एट डॉलर्स तो उनके लिए रेंट के लिए चले जाते थे और बाकी बचे ट्वेल्व डॉलर में काफ़ी मुश्किल से अपना गुजारा करते थे, जिसमें से जो डेला है वो अपने लास्ट में सिर्फ वन डॉलर और एटी सेवन सेंट्स ही बचा पाती थी। और फिर आगे बताया गया है कि अगले दिन क्रिसमस है और डेला के पास इतने पैसे नहीं है कि वो एक अच्छा सा प्रेजेंट दे सके अपने हस्बैंड को, और इसी को सोच सोच कर वो नीचे बैठ जाती है और रोने लग जाती है। और तभी अचानक से डेला वहाँ से उठ जाती है और मिरर के सामने जाके खड़ी हो जाती है। उसकी आँखों में एक अलग ही शाइन थी और वो अपने क्या करती है, अपने बालों को खोल लेती है और शीशे में देखने लग जाती है। और फिर आगे बताया है कि जो जिम और जो डेला है उन दोनों के पास दो चीज़ें थी जिनके ऊपर वो काफ़ी ज़्यादा प्राइड कर सकते थे, काफ़ी ज़्यादा गर्व महसूस कर सकते थे। पहली चीज़ तो जिम की गोल्ड वॉच जो कि उसके पहले फादर की थी और उससे पहले उसके ग्रैंडफादर की, और दूसरी चीज़ डेला के हेयर जो कि उसके घुटनों के नीचे तक आते थे। और जब वो खड़े होके अपने बालों को देख रही होती है तो उसकी आंखों में एक अलग ही शाइनिंग होती है, लेकिन फिर वो जल्दी से अपने बालों को दोबारा से टाई अप कर लेती है और वहाँ पे कुछ देर तक खड़ी होकर कुछ सोचने लग जाती है। और तभी अपना ब्राउन जैकेट उठाती है और ब्राउन हैट पहनती है और उसे पहनकर बाहर निकल जाती है। और तभी वो वहाँ सीढ़ियों से उतर जाती है और एक मार्केट में आ जाती है और वहाँ पर एक शॉप पे पहुँच जाती है। उस शॉप के बोर्ड पे लिख रहा था hair goods of all kinds. और तभी वो उस शॉप में एंटर हो जाती है और एक जो काउंटर पे एक लेडी बैठी होती है उससे पूछती है, क्या तुम मेरे बालों को खरीदोगी? और वो लेडी डेला को हाँ कर देती है, ठीक है मैं तुम्हारे बालों को खरीद लूँगी, पहले अब लेकिन अपनी हैट उतारो और मुझे देखने दो कि तुम्हारे बाल कैसे हैं। और अपने हाथों से उन बालों को छूने लग जाती है और बोलती है, मैं इसके तुम्हें ट्वेंटी डॉलर्स दूंगी। तभी डेला बोलती है कि ठीक है तो तुम मुझे जल्दी से ट्वेंटी डॉलर्स दे दो। फिर उसके बाद वो अपने बालों के बदले वो ट्वेंटी डॉलर्स लेके वहाँ से चली जाती है। फिर वो दो घंटे तक एक शॉप को ढूंढती रहती है जिससे वो अपने हस्बैंड के लिए कोई प्रेजेंट ले सके, कोई अच्छा सा गिफ्ट ले सके।
काफ़ी देर तक ढूँढने के बाद फाइनली उसको एक शॉप मिली जाती है। उस शॉप पर उसको एक प्लेटिना फॉप चैन मिलती है, जो काफ़ी ज़्यादा सिंपल थी डिज़ाइन में, लेकिन बहुत सुंदर थी देखने में। और तभी वो सोचती है कि जिम की वॉच पर बहुत सुंदर लगेगी और वो उस प्लेटिनम चैन को ख़रीद लेती है, जो कि ट्वेंटी वन डॉलर्स की थी। तभी वो उस चैन को लेकर घर आ जाती है, लेकिन घर पर आकर ही उसकी खुशी अचानक से एकदम गायब हो जाती है और वो सोच में पड़ जाती है। तभी वो अपनी कर्लिंग आयरन निकालती है, जिससे बालों को कर्ल किया जाता है और लगभग चालीस मिनट के बाद वो आती है और शीशे के सामने आके खड़ी हो जाती है और वो देखती है कि उसके बाल काफ़ी छोटे छोटे और कर्ल से दिखाई दे रहे थे। एकदम ऐसे लग रहा था जैसे वो कोई स्कूल बॉय हो। फिर डेला उन छोटे बालों को देखकर ये सोचती है कि अगर जिम ने मेरे इन छोटे बालों को देखा तो मेरे ऊपर वो बहुत चिल्लाएगा। फिर वो सोचती है कि मैं फिर करती भी क्या, मैं उन one dollar eighty seven cent से मैं क्या ही गिफ्ट खरीद पाती अपने हस्बैंड के लिए। फिर डेला सात बजे तक कॉफ़ी को तैयार कर लेती है और चॉप्स को भी फ्राई करने रख देती है। और तभी डेला अपने हाथ में चैन रख लेती है और फिर एक कुर्सी पे जाके बैठ जाती है और तभी वो सुनती है कि सीढ़ियों पे से किसी की चलने की आवाज़ आ रही है और तभी एकदम से वो एकदम सफ़ेद पड़ जाती है और प्रेयर करने लग जाती है, प्लीज़ गॉड जिम मेरे पर कहीं चिल्लाए ना, वो ऐसे बोलने लग जाती है, उसको ये लगे कि मैं आज अभी भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगती हूँ। और तभी जो जिम है वो डोर को ओपन करता है और अंदर आ जाता है। वो एकदम पतला और काफ़ी ज़्यादा सीरियस लग रहा था क्योंकि वो सिर्फ ट्वेंटी टू का ही था, लेकिन उसके ऊपर फैमिली का बर्डन भी था, उसको एक नया कोट भी चाहिए था और उसके पास कोई ग्लव्स भी नहीं थे। और जैसे ही वो एंटर होता है उस रूम में, वो डेला को देखता है और उसको देखकर वहीं के वहीं स्टॉप हो जाता है, वह वहाँ पे एक स्टैचू की तरह खड़ा हो जाता है। और तभी डेला बोलती है कि जिम मेरी तरफ ऐसे मत देखो, मैंने अपने बालों को कटवा लिया है और उन्हें बेच दिया है क्योंकि मैं क्रिसमस तुम्हें प्रेजेंट दिए बिना सेलिब्रेट नहीं करना चाहती थी, इसलिए मैंने इन्हें बेच दिया है। और तुम मेरी तरफ ऐसे मत देखो, ये बहुत जल्दी उग आएँगे, तो तुम ज़्यादा दुखी मत हो, चलो आओ हम क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। तो वो जिम से ऐसे बोलती है। तभी जिम बोलता है क्या तुमने सच में अपने हेयर कटवा लिए हैं, क्योंकि उसको अपनी आंखों पे बिलीव नहीं हो रहा था। तो डेला बोलती है हाँ मैंने उसे अपने कटवा लिया है और बेच भी दिया है। और क्योंकि जिम को अपनी आंखों पे विश्वास नहीं हो रहा था तो वो रूम में क्यूरियसली तरीके से देखने लग जाता है, क्योंकि उसको ऐसा लग रहा था कि जैसे डेला उससे झूठ बोल रही हो। लेकिन डेला बोलती है तुमको इधर उधर देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने इन्हें कटवा लिया है, उन्हें बेच दिया है। और वो बोलती है चलो ना अब हम क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। और तभी जो जिम होता है वो अपने कोट में से एक पैकेज निकालता है और उसको टेबल पे ला, लाकर रख देता है। और तभी जिम डेला से बोलता है जब तुम इस पैकेज को अनरैप करोगी, जब तुम इसे खोलोगी, तब तुम्हें पता चलेगा कि क्यों मैं तुम्हारी तरफ इतना ज़्यादा देख रहा था। और जब डेला उस पैकेज को अनरैप करती है तभी एकदम चीखने की आवाज़ आती है, वो काफ़ी ज़्यादा खुशी से पागल हो जाती है, लेकिन अचानक तभी उसके आंखों में से आंसू निकलने लग जाते हैं और वो रोने लग जाती है।
क्योंकि उस पैकेज में कंघियों का सेट था, उसमें कॉम का सेट था, जो कि डेला काफ़ी महीनों से उस कॉम्स के सेट को चाह रही थी, वो उसको लेना चाहती थी। और वो कॉम्स बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल थे क्योंकि वो टॉर्टोइज शेल से बने हुए थे और उसमें ज्वेल्स भी लगे हुए थे। जब डेला उन कॉम्स को अपने बालों में लगाती तो उसके बाल और ज़्यादा शाइन करने लग जाते और ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखने लग जाते। और वो काफ़ी लंबे समय से उस कॉम्स के सेट्स को चाह रही थी, लेकिन जब आज उसके पास ये कॉम्स हैं तो उसके पास उसके लंबे बाल नहीं हैं। उसे देखकर तो वो काफ़ी ज़्यादा रोने लग जाती है और बहुत दुखी हो जाती है। और डेला जिम से बोलती है कि तुम चिंता मत करो, मेरे जो बाल हैं वो जल्दी ही बढ़ जाएंगे। और तभी डेला उस चैन को जिम को दिखाती है जो उसने उसके लिए ख़रीदी थी और वो उससे बोलती है कि देखो कितनी सुंदर चैन है, मैंने तुम्हारे लिए इसे पूरी शहर में इसे ढूंढा है। और वो बोलती है कि ये चैन तुम्हारी वॉच के ऊपर बहुत सुंदर लगेगी, लाओ तुम अपनी वॉच मुझे दो, मैं देखती हूँ कि उसके ऊपर ये कैसी लग रही है। और तभी जिम नीचे बैठ जाता है और उसका जो हाथ होता है वो उसके बैक में होता है, पीछे होता है। तभी वो डेला से बोलता है कि डेल, जो हमारे जो क्रिसमस प्रेजेंट्स हैं उनको एक साइड रख दो। और वो बोलता है कि मैंने तुम्हारे लिए कॉम्स खरीदने के लिए मैंने अपनी वॉच को बेच दिया था। और यहीं पर ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। तो बच्चों ये थी आज की story. Thank you and have a nice day.